गार अलेकॉम आज हम बनाएंगे चिकन हंडी चिकन हंडी बनाने के लिए हमने एक चिकन लिया था उसके मिडियम साइज के पीश किये एक बरतन में हमने एक चमच ओलावाई दुसरे बरतं में भी हमने एक बढ़ा चमच ओलावाई दो टेबलस्पून लएसन है अमारा कुटा रिंस को सब्सक्राजब दूसरे बरतं में जो हमने ओल डाला उसमें हमने पाच्छे हाड़ी लाइची डालिए दस बारा काली मिर्चे चिकन का कलर चेंज होने तक हम हाई फ्लेम पर इसको फ्राई कर लेगे चिकन को पाच मिनट तक इसमें हमने तली हुई एक कप प्यास डालिए अब हम दो तिन टेबल इसमें पानी डालके प्यास को नरम कर लेगे इदर हमारा चिकन भी हो रहा है और कलर चेंज होना चाहिए इसके अच्छे तरीके से हमारा चिकन फ्राई हो चुका है और में इदर हम प्यास में दो तिन टेबल इस्पून पाने डालकर इसको जड़ा सॉफ्ट कर लेगे प्यास को पिर हम इसमें मसाले डालेगे एक टेबल इस्पून आमारी कश्मेली लालमेच पौडर एक टैस्पून भूना कुटा धर धरा पिसा हवा अमारा धनियां यह एक टैस्पून जीरह पौडर आे आदा टिस्पून हल्धी बौडर एक टिस्पून नमक आप टेस्ट के सब से डाल सकते हैं हमने भूना कुटा दरदरा पिसा हुआ धनिया एक टिस्पून डालाएं और मसाले हम फिर चिकन पकने के बाद डालेगे आगे दिखाते हैं अच्छे तरीके से हम मसालो को मिडियम ट्वाइफ लेंग पर फ्राइक के एक टमाटर की हमने प्यूरी लिए बड़ा टमाटर था उसकी हमने एक टमाटर की प्यूरी डालिए अब हम यह मसाले चिकन में डालकर इसको पानी डालकर दस मिनट के लिए कवर करके पका लेगे चिकन को आदा कप हमने दही डालाएं इसको भी आच्छे तरीकी से मसालो में मिक्स करके अच्छे तरीकी से हमने मसालो में मिक्स किया है दही चिकन में मसाला डालकर हम इसमें एक गलास पानी डालके कवर करके पका लेगे हैं पिर लास में हम दुसरे मसाले डालेंगे चिकन पकने के बाद आपको दिखाते हैं कि कि बहुत अच्छे लगते चिकन हंडी एक बड़ जरूट रहें कि कवर करके हमने दस मिनट तक चिकन को कुक किया है कि देखें हमारा चिकन पक चुका है अब हम दुसरे मसाले डालते हैं एक टेबल इस्पून धनिया पौडर एक टेबल इस्पून कसोरीला मेती है एक टेबल इस्पून हमारा गरम मसाला पौडर है एक आदा कभ हमारा क्रीम है और पाच मिनट हम इसको कवर करके मसाले डाले तो भका लेंगे फिर हम इसको डिशॉट कर लेंगे इसको करते हैं प्लीज प्लीज जरूर लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि यह तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए बेल जरूर दबाएं ताकि हमारे नए वीडियो की नॉट्रिफिकेशन आपको मिलते रहेगी जो भी नहीं वीडियो अप्लोड होगी उसके नॉट्रिफिकेशन आपको मिलते रहेगी अल्लाह आफीज